बट उससे ज़्यादा गुस्सा रोज रोज ताना मारना स्टूडेंट्स को is not a good practice, क्योंकि वो परेशान होते हैं। रात के तीन तीन बजे चार चार बजे कमेंट आता है, वो चाह के भी उस सिचुएशन में कुछ नहीं कर सकता था। जो आपके Parents के चेहरे पे मुस्कान है वो हमेशा के लिए चला जाएगा। हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस फ्रेश वीडियो में। आज का ये वीडियो आप खुद देख सकते हैं एज ए स्टूडेंट, या फिर अपने Parents को एज it is दिखा सकते हैं, या फिर अगर आपके Parents मना करते हैं कोई वीडियो देखने के लिए तो फिर इस वीडियो से जो भी आप लेसन सीखते हैं या फिर बातें समझते हैं आप अपने Parents के साथ डिस्कस कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं। बहुत नेचुरल वीडियो होने वाला है। तो सबसे पहले कोई भी पेरेंट्स देख रहे हो उनको मेरा प्रणाम। मैं आपको सर, मैम, अंकल, आंटी कह के संबोधित कर सकता हूँ। एंड मैं कहना चाहता हूँ कि कंपार्टमेंट होना या फिर कोई स्टूडेंट का फेल होना, उसका कम मार्क्स लाना कोई गुनाह नहीं है। बट इससे मैं ये भी जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ कि फेल होना ओके है। अगर स्टूडेंट्स का कोई प्रॉब्लम था, फॉर एग्जांपल कोई हेल्थ इश्यूज या कोई फैमिली प्रॉब्लम या मेंटल ट्रॉमा या फिर कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम था जो कि अवॉइड नहीं किया जा सकता था, उस वजह से अगर स्टूडेंट्स का कंपार्टमेंट आया या फेल आ सकता है, अभी तो रिजल्ट आया नहीं है, रिजल्ट से पहले बना रहा हूँ मैं वीडियो, तो फिर आप थोड़ा सा एक्सेप्ट कीजिए कि वो चाह के भी उस सिचुएशन में कुछ नहीं कर सकता था। बट हो सकता है आपके सामने ऐसा रीज़न हो कि वो खाली था, बिल्कुल ठीक था, स्वस्थ था, हेल्दी था, बट फिर भी वो पढ़ाई नहीं कर रहा था, तो फिर उसमें स्टूडेंट का प्रॉब्लम है, उसमें स्टूडेंट का गलती है। इसमें अगर स्टूडेंट आर्गुमेंट करता है कि मेरा कोई गलती नहीं है, मैं तो ऐसे ही फेल हो गया, मुझे टीचर ने जानबूझ के फेल किया है, बट वो गलत बात है। इस मोमेंट में स्टूडेंट को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि हाँ उसका गलती था, उसने पढ़ाई नहीं किया, उसने Instagram पे रील्स चलाया या फिर जो भी रीज़न था वो पढ़ाई नहीं किया। बट एक्सेप्ट करना is not the solution. मैं सब चीज़ का आपको रीज़न के साथ बताऊंगा। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि फेल होना गुनाह नहीं है, बट it doesn't mean कि फेल होना ओके है। अगर फेल होते हो तो फिर फेल से कैसे पास हो गए वो हमें सोचना है। एट the same time मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आपने नहीं पढ़ा है और आप फेल हो गए तो ये तो प्रॉब्लम है, बट प्रॉब्लम पता चल जाना is not the solution. Solution हमें निकालना पड़ेगा। अगर आप फेल हो चुके हो या होने वाले हो या सोच रहे हो कि आपका कंपार्टमेंट आ जाएगा, तो फिर आप अभी से तैयारी कर लो। हो सकता है कि काफ़ी लोग कर लिए होंगे बट नहीं किए हो तो स्टूडेंट को मैं बोलूँगा कि आप प्लीज़ अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर लो, don't wait for the result.
एंड Parents भी उसमें साथ देंगे। बट Parents के साथ बहुत ज़्यादा मतलब स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम होता है कि Parents बहुत ज़्यादा डांटते हैं, मैं Parents को फेस नहीं कर पा रहा हूँ। Parents को मैं बोलूँगा कि अगर आप गुस्सा करते हैं ज़्यादा, आप थोड़ा एक्सट्रीम में पहुँच जाते हैं, तो स्टूडेंट्स खुल के आपसे बात नहीं कर पाता। इस चक्कर में वो गलत स्टेप लेने का माइंड में सोचता है। आपको पता है मैं क्या चीज़ बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, गलत स्टेप यानी कि सुसाइड। एंड आज के डेट में ये ना काफ़ी बड़ी बात है एक पेरेंट के लिए अपने बच्चे को खो देना। But at the same time social media में इतने सारे आपको न्यूज़ देखने को मिल रहे होंगे जहाँ पे स्टूडेंट्स लोग ये स्टेप उठाते हैं, जो कि बहुत गलत है एंड लाइफ टाइम लॉस है। मैं स्टूडेंट्स लोग को भी बोलूँगा कि अगर आपके माइंड में ऐसा ख्याल आता है तो एक चीज़ सोचो, जो आपके Parents के चेहरे पे मुस्कान है वो हमेशा के लिए चला जाएगा। क्या आप चाहते हो कि वो Parents जो हैं आपके लाइफ टाइम शौक में रहें, सदमे में रहें? मैं खुद पर्सनली ऐसे Parents को जानता हूं जिन्होंने ऐसे रीजंस के वजह से अपने बच्चों को खोया है। अपने बच्चे को खोना लाइक लाइफ टाइम एक ट्रॉमा होता है। सो, स्टूडेंट्स को मैं बोलूँगा कि प्लीज़ कुछ भी हो जाए, कितना भी ख़राब रिजल्ट आ जाए, this is not the solution. आपको पढ़ के पास होना पड़ेगा, या फिर उसका अल्टरनेटिव तरीके हैं कि किसी में बिना एग्जाम दिए पास हो सकते हो। हाँ, उसमें पैसा खर्चा होगा, वो अल्टरनेटिव है, बट पास हो जाओगे, आपका करियर ठीक हो जाएगा। बट जिंदगी खत्म कर देना is not the solution. अभी सॉल्यूशन मत पूछो कि सर बिना एग्जाम दिए कैसे पास होऊंगा, चीटिंग करके कैसे पास होऊंगा। है सॉल्यूशन, रिजल्ट आने के बाद मैं खुद बात करूंगा। बट Parents को मैं ये बोलूंगा कि आप थोड़ा सा लीनियंट रहिए, थोड़ा सा एक्सेप्टिंग नेचर के बन जाइए। देखो, काफ़ी लोग सोच रहे होंगे मैं कौन होता हूँ बोलने वाला। मैं तो खुद तेईस साल का हूँ, I am twenty three years old. दो हज़ार अठारह में मैंने ट्वेल्थ कंप्लीट किया है, मेरे आए थे 84.2 परसेंट। बीटेक मैंने किया, बीटेक में मैं फिजिक्स में फेल भी हुआ था, बट उसके साथ कंप्यूटर साइंस किया मैंने अच्छे रिजल्ट के साथ, 8.78 सीजीपीए के साथ बीटेक कंप्लीट किया। दो साल से जॉब कर रहा हूँ, यूट्यूब कर रहा हूँ, छः साल से कंपार्टमेंट स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूँ। यस, जो स्टूडेंट्स फेल होते हैं मैं उन्हीं को पढ़ाता हूँ, क्योंकि जो टॉपर बनते हैं या जो पास हो जाते हैं उनको फोकस करने के लिए तो सभी टीचर्स तैयार हैं, सभी कोचिंग तैयार है, बट जो फेल होते हैं उनका साथ कोई नहीं देता। Not even parents. बहुत केस में Parents भी साथ नहीं देते, Parents बात तक नहीं करते, क्योंकि सोसाइटी क्या बोलेगा, उनके आसपास के लोग क्या बोलेंगे, रिलेटिव्स क्या बोलेंगे कि यार आपका बच्चा फेल हो गया, हाँ कंपार्टमेंट लग गया, बैक हो गया, एक साल गैप हो गया, क्यों गैप हुआ, फेल हो गया था, अच्छा किस सब्जेक्ट में फेल हुआ, अब क्या करेगा, उसको कुछ नहीं आता था क्या, ऐसे ताने सुनने को मिलते हैं। मैं बिल्कुल समझ सकता हूँ, क्योंकि मैं हर साल लाखों बच्चों को वीडियो के ज़रिए से मोटिवेट करता हूँ और हज़ारों Parents से बात करता हूँ मैं। जी हाँ, Parents कमेंट करते हैं एंड जिन Parents के पास नंबर पहुँचता है, क्योंकि मैं क्लासेस लेता हूँ, मैथ्स का वीआईपी क्लास लेता हूँ, वहाँ पे पढ़ाता हूँ मैं कोचिंग के ज़रिए, तो वहाँ पे Parents भी बात करना चाहते हैं कि कोर्स लेने से पहले बात कर ले थोड़ा कि सर आप कब क्लास लोगे, क्या कितना पेमेंट करना पड़ेगा, कैसे पेमेंट करेंगे, कैसे पढ़ेगा हमारा स्टूडेंट, वो सब के बारे में पूछते हैं। और उसके अलावा बताते हैं कि वो किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं, उनका जो बच्चा होता है वो फेल हो गया है तो उनके माइंड में क्या ट्रॉमा है। But at the end accept करना इज़ द सॉल्यूशन. उसको उल्टा आप ताना दोगे अपने बच्चे को, आप अगर वापस ताना दोगे और फिर बोलोगे कि तू तो किसी काम का नहीं है, ते, तेरे से कुछ नहीं होगा, लाइफ में कुछ नहीं रखा तेरे लिए, तो फिर वो और डिमोटिवेट हो जाएगा और इस चक्कर में वो पढ़ भी नहीं पाएगा। आप जितना ज़्यादा बोलते जाओगे उसको, उतना ज़्यादा वो डिमोटिवेट होता जाएगा, बट जितना ज़्यादा आप सपोर्ट करोगे उतना अच्छा रिजल्ट लाएगा। इवन मैंने इतने मतलब स्वीट Parents से मैंने बात किया है आ, कि वो लोग बोलते हैं सर ठीक है फेल हो गया, रीज़न था, आ, उसने पढ़ाई नहीं किया या फिर जो कुछ भी था। काफ़ी Parents ये तक भी एक्सेप्ट करते हैं कि उसका मैथ्स में इंटरेस्ट नहीं था, हमने ज़बरदस्ती उसको मैथ्स में जाने के लिए बोला और वो मैथ्स में जाके फेल हो गया। वो चाह रहा था कि वो दूसरे फील्ड में जाए, बट हमने ज़बरदस्ती उसको मैथ्स दिलाया। अभी हम कोशिश करेंगे कि आगे करियर में वो जो कुछ भी करेगा उसमें मैथ्स ना हो, या फिर जिसमें उसका इंटरेस्ट हो उसी में हम जाने के लिए देंगे। तो ये बहुत एक्सेप्टिंग नेचर है एंड कोई बुरी बात नहीं है कि अगर आप अपने आ, बच्चे का बात सुन लेते हो या फिर थोड़ा सा एक्सेप्ट करते हो कि उसको समझ नहीं आ रहा, पहले कभी उसका अच्छा नहीं हुआ है, नाइन्थ टेंथ में इलेवेंथ में मैथ्स अच्छा नहीं हुआ है, तो फिर मैथ्स में उसको भेजने का ज़रूरत ही नहीं है, है ना। ऑब्वियसली वो ख़राब ही करेगा, आगे करियर में भी मैथ्स लोगे तो आप वो मैथ्स ख़राब करेगा। तो इसीलिए थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा, लाइक दोनों का सॉल्यूशन ये है कि स्टूडेंट को समझना पड़ेगा कि Parents पे क्या बीत रही है, Parents को भी समझना पड़ेगा कि स्टूडेंट्स पे क्या बीत रही है। एक दूसरे को समझ के ही, यही तो रिश्ता होता है, एक दूसरे को समझना। लाइक like, मैं as a YouTuber, as a teacher आप सभी के डाउट्स को समझता हूँ, आप सभी के इमोशंस को समझता हूँ, इसीलिए आप लोग मेरे से कनेक्ट कर पाते हो, इसीलिए आप डाउट पूछते हो कि सर कैसे होगा ये, सर प्राइवेट स्टूडेंट के लिए कैसे होगा, सर मैं कैसे पास होऊंगा, सर कितने घंटे पढ़ूंगा, सर डेली रूटीन क्या होना चाहिए। इसीलिए मैं आपको समझ पाता हूँ, आप लोग मुझे समझ पाते हो, इसीलिए हमारा रिलेशन अच्छा है। At the same time parents और स्टूडेंट का क्या ही मैं रिलेशन बताऊं, ये तो मतलब अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, बट फेल होना इज नॉट सेल्फ एक्सप्लेनेटरी.
मतलब कि कॉमन नहीं होता फेल होना, वो सोसाइटी में एक इमेज बना होता है कि आप पास होते जा रहे हो, पास होते जा रहे हो, भले आप कम मार्क्स ला रहे हो, बट आप लाइफ में पहली बार फेल हो रहे हो, आज तक कभी फेल नहीं हुए हो। मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स यही होता है, 99% ऑफ द स्टूडेंट्स ऐसा होता है कि जो लाइफ में पहली बार फेल हो रहे हैं किसी एग्जाम में। हाँ, हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा क्योंकि कोई अभी अल्टरनेटिव वे नहीं है कि आप ऐसे आंख बंद करो खोल लो तो पास हो जाओगे। आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको एग्जाम देना पड़ेगा। अभी सॉल्यूशन की बात करता हूँ प्रैक्टिकल की किस तरीके से स्टूडेंट पास हो सकता है। एक तरीका है जो सीबीएसई खुद ऑफर करता है, मार्च में अगर आप फेल हो गए तो आप जुलाई में एग्जाम दो और पास हो जाओ, पढ़ के पास हो जाओ। पास हो जाओ नहीं कि एग्जाम दे दिए तो पास हो जाओगे, पढ़ के लिख के पास हो जाओ। दूसरा तरीका है जो मैं एडमिशन कराता हूँ एनआईओएस। एनआईओएस में अगर आप करते हो तो फिर वहां पे क्रेडिट ट्रांसफर हो जाते हैं, आपके स्टेट में आपके आसपास ही सेंटर आ जाता है, आप जाके एग्जाम देते हो। मैं सारा टेक केयर करता हूँ, रजिस्ट्रेशन से लेकर एडमिट कार्ड डाउनलोड, फिर assignment upload, exam registration, everything. आपको बस जाना है, एग्जाम दे के आना है। कौन सा सब्जेक्ट चूज करना अच्छा रहेगा उस सब के बारे में भी बात करता हूँ, आपको बताता हूँ कि करियर में आगे क्या करना है, उस हिसाब से हम सब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं। अगर आप मैथ्स हटा के बायो डालना चाहो या कुछ हटा के कुछ और सब्जेक्ट डालना चाहो, वो सब भी हम कर सकते हैं। तीसरा तरीका है एग्जाम दो, थोड़ा खर्चा है बट अटेम्प्ट करके आना है, सिक्सटी परसेंट आराम से मिल जाएगा। ये मैं डायरेक्टली ओपनली यूट्यूब पे डिटेल में नहीं बता रहा हूँ, आप कंफर्म करोगे फिर हम आगे बात करेंगे तो इसमें डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे बेस्ट सॉल्यूशन मैं बताऊंगा कि पढ़ के पास हो जाओ, क्योंकि लाइफ में डर के भागना is not the solution. Alternate way आप ढूंढोगे, ठीक है, एग्जिस्ट करते हैं आपके लिए, बट उसमें ये शो होता है कि आप डर गए, आप हार गए, या फिर आप मेहनत करने से पीछे हट रहे हो, ये एक चीज हो सकता है। या फिर आपको कभी पता ही नहीं था, उस फील्ड में आना ही नहीं था, मैथ्स लेना नहीं था, या कोई भी सब्जेक्ट में। मैथ्स बार बार इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट मैथ्स में फेल होते हैं, बट अगर आप किसी भी फील्ड में हो और आप सब्जेक्ट में हो, फेल हो रहे हो, तो क्या पता वो सब्जेक्ट आपके लिए प्रेफरेबल नहीं है या समझ ही नहीं आता, आपके लिए बना ही नहीं है वो सब्जेक्ट, या आप उस सब्जेक्ट के लिए बने नहीं हो, तो आप दूसरा सब्जेक्ट लेके पढ़ना चाहते हो तो फिर आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो मैं सभी Parents से फिर से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि गुस्सा कीजिए, एक दिन कीजिए, दो दिन कीजिए, बट उससे ज़्यादा गुस्सा रोज रोज ताना मारना स्टूडेंट्स को is not a good practice. Student उससे डिमोटिवेट होता है, स्टूडेंट उससे पढ़ नहीं पाता, स्टूडेंट उससे आगे बढ़ नहीं पाता है।
मैं, आप कमेंट्स जाना मेरे वीडियोस के कमेंट सेक्शन में, काफ़ी बार पेरेंट्स भी कमेंट करते हैं, बोलते हैं कि मेरा स्टूडेंट्स आपसे मोटिवेशन लिया, आपसे पढ़ाई किया और वो पास हो गया, आपके भरोसे हम छोड़ दिया आज से आप हमारे बच्चे को। तो ऐसे कमेंट सुन के मुझे भी बहुत अच्छा लगता है कि पेरेंट्स एक्सेप्टिंग बन रहे और खुद आके कमेंट भी कर रहे हैं कि उनको मदद मिला मेरे वीडियो से, उनको अच्छा लगा, क्योंकि वो परेशान होते हैं। रात के तीन तीन बजे, चार चार बजे कमेंट आता है पेरेंट्स का उन्हीं के आईडी से, क्योंकि वो रात में ढूंढते रहते हैं यूट्यूब पे कि कोई अगर स्टूडेंट फेल हो गया इस सब्जेक्ट में तो कैसे पास होगा। तो मेरा वीडियो आता है सर्च में रैंक होके, तो वो वीडियो देखते हैं, कमेंट करते हैं, काफ़ी लोग मैसेज करते हैं टेलीग्राम पे। सो, मैं सबको बोलना चाहूँगा फिर से हाथ जोड़ के, अगर मेरे किसी भी बात से बुरा लगा हो, कोई भी स्टूडेंट हो या पेरेंट को, मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ। मेरा कोई ऑब्जेक्टिव नहीं था किसी भी पर्सन को या किसी भी स्टूडेंट को हर्ट करने का, कोई भी कठोर बोलने का, बट मैं रियलिटी आप सभी के सामने बताया जो हर साल पिछले छः सालों से मैं कनेक्टेड हूँ ओनली फेल स्टूडेंट से। पास स्टूडेंट्स तो बहुत सारे होते हैं, बट जो फेल स्टूडेंट टेन परसेंट होते हैं उन्हीं के साथ मैं जुड़ा हुआ हूँ, तो समझ सकता हूँ सारे फीलिंग्स को। अगर कुछ और भी दिक्कत होता है ना, आप मुझे मेरा वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, उसमें जाओ, मैं कॉन्टैक्ट का एक लिंक बना रहा हूँ जहाँ पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो टेलीग्राम पे, और हमारा ग्रुप है, गूगल फॉर्म भी है, कुछ अगर डाउट वगैरह पूछना है तो आप डाल सकते हो। फिर एक पर्सनल काउंसलिंग मैं शुरू करूंगा जिसमें आपको पंद्रह मिनट टाइम मिलेगा, आपका क्या सब्जेक्ट था, आगे क्या पढ़ने वाले हो, कैसे पास हो गए। वीडियो कॉल में वन फिफ्टी रुपीज़ का सर्विस है, आप आके बात करोगे, मैं कॉल पहले आपको करके गूगल मीट का लिंक भेजूंगा। So these are the options available, जो कनेक्ट करना चाहते हैं पर्सनली वो इसको अवेल कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट लिखो ऑल द बेस्ट। अगर आप पेरेंट हो तो फिर दूसरे स्टूडेंट्स को ऑल द बेस्ट लिख लीजिए, अगर आप स्टूडेंट है तो आप भी दूसरे स्टूडेंट को खुद को ऑल द बेस्ट लिख के जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.